नमस्कार, Raaznama T V पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
N C B ने भारतीय समुद्री इलाके में पंद्रह हजार करोड़ रुपए के ड्रग्स जब्त किए हैं। एन सी बी के deputy director general Sanjay Kumar Singh ने शनिवार को बताया कि एन सी बी और इंडियन नेवी ने इंडियन ओशियन में एक ऑपरेशन चलाया, जिसमें कीमत के मामले में सबसे बड़ी जब्ती की गई। बरामद किए गए ड्रग्स का सोर्स पाकिस्तान है। ये ड्रग्स ईरान के चाबहार पोर्ट से आए हैं। इससे पहले एन सी बी ने शनिवार को एक विशेष अभियान में केरल के कोची तट के पास से लगभग बारह हजार करोड़ रुपए कीमत के लगभग पच्चीस सौ किलोग्राम ड्रग्स जब्त किए हैं। संजय कुमार ने बताया कि मदरशिप को समुद्र में कई जगहों पर तैनात किया गया था। अलग अलग देशों से छोटी नावें मदरशिप तक पहुंचती थी और वहां से ड्रग्स को अपने देश में ले जाती थी। ड्रग्स की ये खेप श्रीलंका, मालदीव और भारत के लिए आई थी। इस कार्रवाई में एक पाकिस्तानी नागरिक को भी गिरफ्तार किया गया है। संजय कुमार ने कहा कि हमने फरवरी दो हज़ार बाईस में ऑपरेशन समुद्रगुप्त शुरू किया था। ऑपरेशन के तहत टीम ने अब तक लगभग चार हज़ार किलोग्राम अलग अलग तरह के ड्रग्स जब्त किए हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।